हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने flipkart से कोई सामान मंगवाया है और आपको वो सामान गलत आ गया है या कोई साइज़ में दिक्कत आ गई है या कोई और प्रॉब्लम आ रही है उस सामान में, तो आप उस सामान को कैसे flipkart पर रिटर्न कर सकते हैं, कैसे वापस कर सकते हैं। और वो सामान चाहे तो आपने ऑनलाइन पेमेंट की थी या कैश ऑन डिलीवरी मंगाया था, तो उस सामान का रिफ़ंड आप कैसे वापस ले सकते हैं। अगर आपने कैश ऑन डिलीवरी मंगाया था तो अपना बैंक अकाउंट flipkart में कैसे ऐड कर सकते हैं, अपने बैंक अकाउंट में कैसे रिफंड ले सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और इसके लिए आप flipkart को खोल लीजिए, अपने flipkart ऐप को, और यहाँ पर ये नीचे अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद ये माई ऑर्डर पर क्लिक कर दीजिए, माई ऑर्डर। और ये देखिए मैंने दो टी शर्ट मंगवाई थी flipkart से, जिसमें कि मेरे को साइज़ की दिक्कत थी, यही मैं वहाँ पर रिटर्न करूँगा। ये आप रिटर्न पर क्लिक कर दीजिए और इसके बाद ये आपके सामने ये ऐसा पेज आ जाएगा। जो भी आप रीज़न रिटर्न का रखना चाहते हैं वो रीज़न पर आप क्लिक कर दीजिए, जो रीज़न आप सेलेक्ट करना चाहते हैं कि आप क्यों रिटर्न कर रहे हैं। मेरे तो साइज़ में दिक्कत थी इसकी, ये मैं वही चूज़ करूँगा साइज़ वाली। और ये आप अपना रीज़न चूज़ करने के बाद ये सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। और ये नीचे कमेंट में आप कोई कमेंट लिख सकते हैं, जो भी आपको आपके प्रोडक्ट में कमी लगी है वो कमेंट लिखकर यहाँ पर ये कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। और अगर आप ये एक्सचेंज करना चाहते हैं तो आप एक्सचेंज भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर रिफंड ही लूँगा इसका। और ये रिफंड आप गिफ्ट कार्ड वॉलेट में भी ले सकते हैं, जो कि flipkart का एक वॉलेट होता है, उसमें पड़े रहेंगे और आप उसी वॉलेट से फिर से शॉपिंग कर सकते हैं उन्हीं पैसों से। लेकिन मैं अपने बैंक अकाउंट में ये रिफंड लूँगा, इसलिए मैं बैंक अकाउंट पर क्लिक करके ये बैंक अकाउंट को चूज़ करूँगा। और यहाँ पर ये नीचे ऑप्शन आ रहा है ऐड बैंक अकाउंट का, यहाँ पर क्लिक करके ये आप अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लीजिए। और ये देखिए आपके सामने ये ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर ऊपर आप अपने बैंक का आईएफएससी कोड डाल दीजिए और अपने बैंक अकाउंट नंबर डाल दीजिए और ये नीचे फिर से वही अपना अकाउंट नंबर डाल दीजिए और ये बैंक अकाउंट होल्डर नेम डाल दीजिए, जो भी आपका बैंक अकाउंट में नेम है, और ये नीचे मोबाइल नंबर। और उसके बाद ये ऐड न्यू अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ये कंफर्म कर दीजिए, ये आपका बैंक अकाउंट flipkart में ऐड हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है एक्साइटिंग अकाउंट, यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, एक बार आप यहाँ पर क्लिक कीजिए ये एरो पर, और ये देखिए आपका अकाउंट आ जाएगा। ये इसको चूज कर लीजिए। और ये नीचे एड्रेस में अगर आप अपना एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर लीजिए, जहाँ से आपका वो सामान पिकअप करे, नहीं तो वही रहने दीजिए। और उसके बाद ये सबमिट रिक्वेस्ट पर आप क्लिक कर दीजिए।
और ये देखिए हमारी रिक्वेस्ट सक्सेसफुली हो गई है रिटर्न की। और अब आपके पास कोरियर वाला आएगा, वो एक दिन बाद आ जाएगा। ये देखिए आपको स्टेटस भी यहाँ पर शो करेगा कि किस दिन आपके पास वो आपका प्रोडक्ट पिकअप करेगा और उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में रिफंड आ जाएगा। जैसे ही वो आपका प्रोडक्ट लेके जाएगा, एक दो दिन बाद आपके बैंक अकाउंट में रिफंड आ जाएगा। और अगर आपने यूपीआई या नेट बैंकिंग से पेमेंट की है तो आपके उसी बैंक अकाउंट में रिफंड आ जाएगा। इस तरह से आप flipkart पर अपने प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं और अपना रिफंड अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।